नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में और हम पढ़ रहे हैं आज geography class seventh NCERT our environment और इसमें आज हम पढ़ेंगे चैप्टर नंबर फोर Air. तो आप इस चैप्टर के नाम से ही समझ चुके होंगे, आज हम इस चैप्टर में Air और अपना एटमॉस्फेयर जो है वो स्टडी करने वाले हैं। तो बिना किसी टाइम वेस्ट किए हम शुरू करते हैं इस वाले चैप्टर को, जिसमें हम पढ़ेंगे अपना एटमॉस्फेयर और जानेंगे कि हमारे एटमॉस्फेयर में कैसे कैसे चीज़ें होती हैं, Air और विंड कैसे चलती हैं, ये सब हम जानेंगे इस अपने चैप्टर में। चलिए, तो सबसे पहले हम ये समझते हैं कि एटमॉस्फेयर होता क्या है। हमारे अर्थ के चारों तरफ जो भी गैसेस की एक ब्लैंकेट है, जो एक वातावरण हमें मिलता है गैसेस का, उसे हम कहते हैं एटमॉस्फेयर। एटमॉस्फेयर एक हमारे लिए जो ब्लैंकेट ऑफ Air है, अर्थ के लिए एक प्रोटेक्टिव लेयर का काम करती है और ये अर्थ को कई सारी सन की जो हार्मफुल रेडिएशंस हैं उनसे बचाती है। अगर एटमॉस्फेयर नहीं होगा तो एक सन की जो जो गर्मी है वो बहुत ज़्यादा होगी, यहाँ पर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होगा, सन की रेडिएशन में बहुत एनर्जी होती है तो हार्मफुल रेडिएशन बहुत ज़्यादा होगी। दूसरा, सन के अंदर यूवी रेडिएशंस होती हैं, अल्ट्रावायलेट रेडिएशन होती है, पराबैंगनी किरणें जिसे हिंदी में कहते हैं, वो इतनी हाई एनर्जी रेडिएशन होती है हमारी स्किन को, पेड़ पौधों को नुकसान पहुंचा सकती है। तो एटमॉस्फेयर हमें से भी बचाता है, हाई टेम्परेचर से भी बचाता है आ, सन के, और अर्थ से और अर्थ को क्या करता है, जमने से बचाता है। क्यों? क्योंकि टेम्परेचर जो है वो मेंटेन करता है हमारा एटमॉस्फेयर, ना तो बहुत ज़्यादा रहने देता है ना बहुत कम रहने देता है। सन की जो गर्मी है उससे हमें बचाता तो है ही, दूसरी ओर एटमॉस्फेयर क्या काम करता है, अर्थ जो भी जो हीट है उसको, जब अर्थ क्या करती है, हीट होने के बाद रेडिएशन रिलीज़ करती है, दोबारा हीट जो है उसको रिलीज़ करती है, तो वो हमारा एटमॉस्फेयर क्या करता है, इस रिलीज्ड जो हीट है इसको ट्रैप करता है और अर्थ के चारों तरफ एक गर्म जो एटमॉस्फेयर जो टेम्परेचर है उसको मेंटेन करता है और एटमॉस्फेयर अर्थ पर जो है रहने लायक बनाता है माहौल को, इन्वायरमेंट को लिवेबल और रहने लायक जो एटमॉस्फेयर है वो बनाता है। ठीक है, अब इस एटमॉस्फेयर के अंदर कौन कौन सी गैसेस होती हैं, हम सबसे पहले तो हम हमें पता ही है कि जो Air होती है, हम जानते हैं एटमॉस्फेयर में Air ही होती है। और Air होती क्या है, दरअसल Air जो होती है वो गैसेस का एक मिक्सचर होती है, मिक्सचर ऑफ गैसेस को हम कहते हैं Air. अब इसके अंदर कौन कौन सी गैसेस होती हैं, इसके अंदर गैसेस भी होती हैं और टाइनी डस्ट पार्टिकल, छोटे छोटे डस्ट पार्टिकल्स भी होते हैं Air के अंदर। इन सबसे मिलके क्या बनती है, Air. अब Air के अंदर 21 परसेंट सबसे इक्कीस परसेंट होती है ऑक्सीजन और सबसे ज़्यादा होती है नाइट्रोजन जो कि 78 परसेंट होती है।
तो Air के अंदर नाइट्रोजन होती होती है अठहत्तर परसेंट, ऑक्सीजन होती है सबसे जो सबसे इंपॉर्टेंट गैस है ऑक्सीजन वो होती है इक्कीस परसेंट। इसके अलावा जो उसके बाद जो गैस होती है वो होती है आर्गन। आर्गन जो आर्गन होती है वो होती है पॉइंट नाइन थ्री परसेंट। उसके अलावा कार्बन डाइऑक्साइड और बाकी अदर गैसें। अब कार्बन डाइऑक्साइड जो गैस होती है आप देखिए बहुत ही कम मात्रा में होती है हमारे एटमॉस्फेयर में, लेकिन इसका एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल ये होता है कि कार्बन डाइऑक्साइड जो सी ओ टू जिसको बोलते हैं वो क्या करती है हमारे एटमॉस्फेयर में, यहाँ पर सी ओ टू है तो जब सन की रेडिएशन अर्थ तक आती है, अर्थ का जो है टेम्परेचर वो इंक्रीज होता है। उसके बाद अर्थ क्या करती है, सन की हीट को एब्जॉर्ब करती है, सोखती है। सन अर्थ क्या करती है, उस एब्जॉर्ब की हुई हीट को दोबारा से रिलीज़ करती है और जब अर्थ इस हीट को रिलीज़ करती है तो सी ओ टू जो होती है गैस, ये इस वाली हीट को एब्जॉर्ब कर लेती है और सी ओ टू क्या करती है, अर्थ द्वारा रिलीज़ की गई हीट को एब्जॉर्ब कर लेती है। इससे होता क्या है, अगर सी ओ टू ना होती तो ये अर्थ के ऊपर से हीट वापस एटमॉस्फेयर में पहुंच जाती बहुत ही तेज़ी से और अर्थ का टेम्परेचर बहुत ही जल्दी से गिर जाता और यहाँ पर बर्फ़ ही बर्फ़ होती और टेम्परेचर बहुत ही कम होता और रहने लायक नहीं होता। ये सब चीज़ें हमें मार्स पर टेम्परेचर बहुत कम कहाँ देखने को मिलता है, मार्स पर, मून पर बहुत ही कम टेम्परेचर होता है क्योंकि वहाँ पर उनका एटमॉस्फेयर नहीं है, वहाँ पर हीट ट्रैप करने वाली गैसेज उनके एटमॉस्फेयर में नहीं है। चलिए, तो सी ओ टू का इतना इंपॉर्टेंट रोल है, बहुत कम मात्रा में है, लेकिन इतना इंपॉर्टेंट रोल होने की वजह से अर्थ का जो टेम्परेचर है वो एटमॉस्फेयर का वो एक रहने लायक बन जा बन पाता है, लिवेबल हैबिटेबल जोन अर्थ जो बन पाती है वो इस गैस की वजह से भी बन पाती है। चलिए, तो दूसरा एक इंपॉर्टेंट रोल ये है कि फोटोसिंथेसिस वो प्रोसेस होता है जिसके द्वारा प्लांट जो हैं, पेड़ पौधे अपना खाना बनाते हैं। तो फोटोसिंथेसिस जब होता है, पेड़ पौधे अपना खाना बनाते हैं तो उसके अंदर वो सी ओ टू का इस्तेमाल करते हैं। सी ओ टू गैस इंसानों के लिए भी यूज़फुल है और पेड़ पौधों के लिए भी यूज़फुल है। दूसरा, इंसान जो है सी ओ टू को रिलीज़ करता है एटमॉस्फेयर में। जब हम सांस छोड़ते हैं तो सी ओ टू रिलीज़ होती है, हम सांस लेते हैं तो ऑक्सीजन अंदर लेते हैं और प्लांट क्या करते हैं, सी ओ टू का यूज़ करते हैं और ऑक्सीजन को रिलीज़ करते हैं। तो अब होता क्या है, जो प्लांट है वो क्या करता है, ऑक्सीजन रिलीज़ करता है और सी ओ टू को लेता है। यहाँ पर इंसान है, ह्यूमन है, ह्यूमन क्या करता है, सी ओ टू को छोड़ता है, ऑक्सीजन है। तो अगर जितनी मात्रा में प्लांट ऑक्सीजन छोड़ रहे हैं उतनी में इंसान ऑक्सीजन ले रहे हैं, जितनी मात्रा में इंसान ऑक्सीजन छोड़ सी ओ टू छोड़ रहे हैं उतनी मात्रा में प्लांट ऑक्सी सी ओ टू को एब्जॉर्ब कर रहे हैं। तो इससे एक वातावरण में, हमारे एटमॉस्फेयर में बैलेंस बना रहता है। लेकिन अब हम इंसान जब से आ, कुछ सालों से जब से टेक्नोलॉजी बढ़ी है, इंसान ने चीज़ें करना चालू करा है, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया है, जब से फ्यूल यूज़ करने लगे हैं, तो फ्यूल्स का ख़ासतौर पर जो इस्तेमाल होता है, जैसे कोयला है, कोल है, कोल का और पेट्रोलियम का, इन सब के अंदर क्या होता है, जब इनको जलाते हैं तो इसमें बहुत भारी मात्रा में क्या निकलती है, सी ओ टू।
अब यहाँ पर एक बैलेंस था, लेकिन अब क्या हो गया, हमने फ्यूल जलाकर CO2 को और एक्स्ट्रा एनवायरनमेंट में पहुँचा दिया है, जिससे ये बैलेंस डिस्टर्ब हो गया है। अब CO2 का फंक्शन हम समझ चुके थे, CO2 क्या करती है, हीट ट्रैप करती है, जो अर्थ रिलीज करती है उस हीट को CO2 trap करती है। तो अब क्या हो रहा है, ये बैलेंस डिस्टर्ब हो गया है, हमने फ्यूल जला जला कर CO2 की मात्रा ज़्यादा बढ़ा दी है। अब जितना ये बैलेंस था ये नहीं है, अब मात्रा CO2 की ज़्यादा हो गई है, तो अब CO2 atmosphere में ज़्यादा जो गैस हीट है उसको ट्रैप कर रही है, और इससे क्या हो रहा है, एटमॉस्फेयर का और अर्थ के चारों तरफ जो टेम्परेचर है वो धीरे-धीरे बढ़ता जा रहा है। जितना टेम्परेचर नॉर्मल होता था उससे ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है। इस फेनोमेना को हम कहते हैं ग्लोबल वार्मिंग। क्या कहते हैं इस फेनोमेना को? कहते हैं ग्लोबल वार्मिंग। तो ग्लोबल वार्मिंग की वजह से अर्थ का जो एवरेज टेम्परेचर है वो बढ़ता जा रहा है, जिसकी वजह से सी लेवल जो है वो भी इंक्रीज़ हो रहा है। सी लेवल इंक्रीज़ होने की वजह से और भी कई नुकसान हो रहे हैं, जिससे जो आसपास के एरिया में जो कोस्टल एरिया है, तटीय जो, जो एरिया है, वहाँ पर सी लेवल राइज हो रहा है, वो डूबने का उन पर खतरा मंडरा रहा है। तो ये जो एक्टिविटी है इसकी वजह से ही आ, क्या कहते हैं वो ग्लोबल वार्मिंग सामने आकर एक थ्रेट क्लाइमेट चेंज का और एक हमारे लिए ओवरऑल ओवरऑल एनवायरमेंटल थ्रेट बनकर सामने आ रहा है। ठीक है, तो हमने ये पढ़ा। अब ऑक्सीजन का क्या काम होता है हमने समझ चुके हैं, इंसानों के लिए यूजफुल है, प्लांट्स छोड़ते हैं। अब इसके बाद नाइट्रोजन जो गैस है इसका फंक्शन क्या है। नाइट्रोजन इंसान जब Air जब ब्रीथ करते हैं, हम Air इनहेल करते हैं, जब सांस अंदर खींचते हैं तो हमारे हमारे अंदर भी कुछ नाइट्रोजन जाती है। उसके अलावा जो प्लांट है वो क्या करते हैं, नाइट्रोजन उनके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर किसी मिट्टी के अंदर नाइट्रोजन की जो अमाउंट है, नाइट्रोजन की मात्रा अगर कम हो जाए तो वो, वो मिट्टी उपजाऊ नहीं रहती है। तो नाइट्रोजन जो है प्लांट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन अब प्लांट्स जो हैं उस नाइट्रोजन को डायरेक्ट एटमॉस्फेयर में से नहीं ले पाते हैं। इसके लिए क्या होता है, प्लांट की जड़ों के अंदर एक बैक्टीरिया होता है, या तो ये बैक्टीरिया प्लांट की जड़ में होगा या मिट्टी में ये बैक्टीरिया होगा। ठीक है, आपने नाम सुना होगा राइजोबियम का। राइजोबियम वो बैक्टीरिया होता है, क्या करता है, ये एटमॉस्फेयर में से नाइट्रोजन को लेता है, एटमॉस्फेयर में से नाइट्रोजन को लेता है और उस नाइट्रोजन को एब्जॉर्ब कर कर ये ऐसी फॉर्म में बना देता है जिससे प्लांट उस नाइट्रोजन को यूज़ कर लेगा। तो नाइट्रोजन जो है प्लांट डायरेक्ट नहीं ले पाता, प्लांट क्या करता है, एक बैक्टीरिया की मदद से नाइट्रोजन को पहले चेंज करता है किसी दूसरी फॉर्म में और फिर प्लांट उसको यूज़ करता है। चलिए तो अब आगे चलते हैं। हमने इन तीनों गैसेस के फंक्शन समझ लिए। अब हम ये देखते हैं कि जो एटमॉस्फेयर है, हम अर्थ के चारों तरफ जो एक लेयर है, ब्लैंकेट है गैसेस की, उसके अंदर भी क्या उसका भी कोई स्ट्रक्चर है? हाँ, उसका एक स्ट्रक्चर है जिसके अंदर गैसेस की लेयर्स होती हैं। अब वो लेयर कितनी होती है? वो पाँच लेयर होती हैं, ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, मीजोस्फेयर, थर्मोस्फेयर और एग्जॉस्फेयर।
चलिए अब एक एक करके इन सारी लेयर्स को हम समझते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे ट्रोपोस्फेयर की, जो सबसे नीचे की लेयर होती है, जहां जो हमारे सबसे करीब होती है, जहां हम रहते हैं, सारा वेदर फिनोमिना जहां पर होता है, बारिश वगैरह सब होना, ये सब कहाँ पर होता है? ये सब कुछ होता है ट्रोपोस्फेयर में, जो कि तेरह किलोमीटर तक एक्सटेंड इसकी रेंज एटमॉस्फेयर में, ज़मीन से अगर आप ऊपर जाएंगे तो तेरह किलोमीटर तक ये एग्जिस्ट करता है। अब जो दूसरी लेयर है स्ट्रेटोस्फेयर की, स्ट्रेटोस्फेयर की हाइट जो है पचास किलोमीटर तक होती है और इसके अंदर क्लाउड्स ज़्यादातर नहीं देखे जाते हैं। ठीक है, इसके अंदर ज़्यादातर क्लाउड्स नहीं देखे जाते हैं, एक क्लाउड फ्री एक एरिया होता है एटमॉस्फेयर का। और यहाँ जब क्लाउड्स नहीं होते तो विजिबिलिटी ज़्यादा होगी, तो उस वजह से यहाँ पर और थोड़ा शांत इलाका होता है, इसलिए यहाँ पर एरोप्लेन को उड़ाना काफ़ी आसान होता है, तो ये यहाँ पर हवाई जहाज उड़ाए जाते हैं। चलिए, और दूसरा जो स्ट्रेटोस्फेयर का, जो दूसरी लेयर का सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन है, सबसे ही ज़्यादा, वो ये है कि ये हमें हार्मफुल रेडिएशन, यानी जिनकी मैं बात कर रहा था यूवी रेडिएशन, उनसे ये बचाती है। ठीक है, इसके अंदर कौन सी गैस जो सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, स्ट्रेटोस्फेयर में पाई जाती है ओजोन, जिसका केमिकल फॉर्मूला होता है ओ थ्री। तो ओजोन लेयर क्या करती है, जो हार्मफुल रेडिएशन आती है यानी कि यूवी रेडिएशन, इसको ये क्या करती है, ये एब्जॉर्ब कर लेती है और हम तक आने नहीं देती, जिससे अर्थ पर इंसान और प्लांट्स को नुकसान नहीं होता है यूवी रेडिएशन की वजह से। जो तीसरी लेयर है वो है मीजोस्फेयर। अब जो मीजोस्फेयर है, मीजोस्फेयर वो लेयर है जहां पर जो अस्सी किलोमीटर तक इसकी रेंज है एटमॉस्फेयर में, हाइट पे अगर जाएंगे ऊपर, और ये वो लेयर है जिसके अंदर मीटेरॉइड्स बर्न करते हैं। दोस्तों अगर आपको ये शब्द नहीं पता है कि मीटेरॉइड क्या होते हैं, तो अगर आपको ये शब्द आप जानते हैं कि मीटेरॉइड क्या होते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि मीटेरॉइड्स किन्हें कहा जाता है। और अगर आपको ये नहीं पता कि मीटेरॉइड्स क्या होते हैं तो आप जाकर प्लीज़ हमारा सिक्स्थ क्लास NCERT का चैप्टर नंबर वन जो है वो आप पढ़िए। हमने बहुत ही अच्छे एक तरीके से एक्सप्लेन किया है उसके अंदर, और बिल्कुल जाकर आप समझेंगे उस चैप्टर को, आपको सेवन्थ क्लास का सब कुछ समझ आएगा अगर आप सिक्स्थ क्लास के पढ़ेंगे। तो बेसिक्स अगर अच्छे से होंगे यहाँ पर आपको सब समझ आएगा। तो मीटेरॉइड्स दरअसल एक छोटी चट्टानें होती हैं जो अंदर आती हैं अर्थ के एटमॉस्फेयर में, लेकिन जब वो जलती हैं अर्थ के एटमॉस्फेयर से, उनको घर्षण मिलता है, फ्रिक्शन मिलता है, तो वो जलने लग जाती हैं। बेसिकली बेसिकली वो छोटी चट्टानें जो जलती हैं वो एक टूटते तारे के रूप में हमें दिखती हैं एटमॉस्फेयर में। तो वो कहाँ दिखती हैं? वो जलती हैं मीजोस्फेयर में। तो मीजोस्फेयर में जो फिनोमिना होता है कौन सा, मीटेरॉइड्स जलने का, वो कहाँ होता है? मीजोस्फेयर में। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, बिल्कुल याद रखिए। ठीक है, पेपर में डायरेक्ट पूछ ले जाते हैं, हवाई जहाज कहाँ उड़ाया जाता है? स्ट्रेटोस्फेयर में। मीटेरॉइड कहाँ बर्न होता है? मीजोस्फेयर में। एम से मीटेरॉइड, एम से मीजोस्फेयर। थर्मोस्फेयर क्या होती है? थर्मोस्फेयर वो लेयर होती है जो ठीक है, थर्मोस्फेयर वो लेयर होती है जिसके अंदर टेम्परेचर जो है बहुत ही ज़्यादा जल्दी से इंक्रीज होता है। टेम्परेचर जिसमें इंक्रीज होता है वो होती है थर्मोस्फेयर, इसीलिए इसको थर्मोस्फेयर कहा गया है। थर्मो यानी टेम्परेचर रिलेटेड टर्म है थर्मो। जहाँ पे भी थर्मो शब्द आ जाए समझ लीजिए टेम्परेचर की बात हो रही है। तो टेम्परेचर यहाँ पर थर्मोस्फेयर में इंक्रीज होता है, इसलिए इसका नाम रखा गया है थर्मोस्फेयर। ये 880 से 400 किलोमीटर तक इसकी रेंज होती है और इसका सबसे इंपॉर्टेंट जो फंक्शन होता है वो होता है कि थर्मोस्फेयर के अंदर क्या होता है। थर्मोस्फेयर का एक पार्ट होता है, थर्मोस्फेयर के अंदर एक लेयर होती है जिसको हम बोलते हैं आयनोस्फेयर। यानी कि मान लीजिए थर्मोस्फेयर लेयर है, आयन, आयनोस्फेयर का मतलब है आयंस, आयंस का होना। आयंस का मतलब वो केमिकल स्पीशीज जैसे एटम्स होते हैं। एटम्स कैसी केमिकल स्पीशीज होती हैं, कैसे केमिकल स्पीशीज होती हैं जिसके जो न्यूट्रल होती है, जिन पे कोई चार्ज नहीं होता। आयंस वो होती हैं जिन पे या तो पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज होता है। तो अगर एटम में से इलेक्ट्रॉन को निकाल दें तो पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, एटम में से इलेक्ट्रॉन को डाल दें तो नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। तो आयंस जो होते हैं आयनोस्फीयर में आयंस होते हैं और वो एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट होते हैं, ये लेयर में आयंस, आयनोस्फीयर में आयंस होते हैं। तो आयनोस्फीयर के अंदर क्या होता है, आयनोस्फीयर की जो ये लेयर है ये अर्थ का एक बहुत इंपॉर्टेंट काम यहाँ पर करती है। ये अर्थ के रेडियो ट्रांसमिशन के अंदर हेल्प करती है। और रेडियो ट्रांसमिशन का मतलब, ट्रांसमिशन मतलब एक जगह से दूसरी जगह भेजना, रेडियो का मतलब यहाँ पर है रेडियो वेव से, ठीक है। रेडियो वेव से क्या काम, क्या मतलब है, रेडियो वेव्स वो वेव्स होती हैं जो कम्युनिकेशन के लिए यूज़ की जाती हैं। जब आप फ़ोन पर बात करते हैं किसी से तो उसमें से रेडियो वेव्स निकलती हैं और वो आपका मैसेज यहाँ पर भेजती हैं दूसरे फ़ोन में। तो रेडियो वेव्स कम्युनिकेशन के लिए यूज़ की जाती हैं। अब मोबाइल जो है अर्थ पर जो रेडियो वेव्स हैं कम्युनिकेशन के लिए कैसे यूज़ की जाती हैं, यहाँ पर एक जो मान लीजिए कोई एक टावर है या कोई सैटेलाइट एक टावर है यहाँ पर, वो क्या करता है, यहाँ से रेडियो वेव छोड़ता है, आयनोस्फीयर में ये रेडियो वेव जाती है और ये रिफ्लेक्ट होकर वापस अर्थ पर आती है और दूसरे जगह पर रिसीव कर ली जाती है। तो यहाँ से छोड़ी गई, रिफ्लेक्ट हुई आयनोस्फीयर से, रेडियो वेव वापस आके मिली, तो इसको बोलते हैं यहाँ पर रेडियो वेव के लिए ट्रांसमिशन, इसे बोलते हैं radio wave transmission through ionosphere. आगे ये बात समझ, चलिए आगे चलते हैं। जो उसके बाद सबसे उसके बाद जो सबसे लास्ट जो लेयर हमारे पास बचती है एटमॉस्फेयर की, वो है एग्जॉस्फेयर। ये अपर मोस्ट लेयर होती है एग्जॉस्फेयर की, और यहाँ पर आकर यहाँ पर इसको एग्जॉस्फेयर इसलिए कहते हैं क्योंकि ये सबसे बाहर की, एक्सो मतलब बाहरी, तो सबसे बाहर की लेयर है। यहाँ पर जो Air है बहुत ही थिन हो जाती है, Air यहाँ पर बहुत कम पाई, कम मात्रा में पाई जाती है और यहाँ पर ज़्यादातर जो हीलियम और हाइड्रोजन गैस ही मिलती है।
अब हमें ये बिल्कुल समझ आया। अब ये इमेज को हम समझते हैं, ये इमेज क्या दे रखी है। ये इमेज बता रही है, मान लीजिए ये है अर्थ का सरफेस, ये है अर्थ का सरफेस, तो यहाँ से ये है हाइट, ऊपर बढ़ रहे हैं, हाइट किलोमीटर में ऊपर बढ़ रहे हैं। तो जब आप ऊपर जाएंगे तो आपको एक एक लेयर एक के बाद मिलती जाएगी। अब यहाँ पर क्या बना, ये ग्राफ बना रखा है, यहाँ पर देखिए एक्स एक्सिस हमने समझा था ग्राफ क्या होता है, जो सेकंड चैप्टर है लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड उसमें है, आप जाके समझिए। ये है ग्राफ, यहाँ पर मान लीजिए टेम्परेचर है, यहाँ पर टेम्परेचर जो है ये ग्राफ है, तो यहाँ पर जो है टेम्परेचर बढ़ रहा है, ठीक है, यहाँ इस तरह इस डायरेक्शन में टेम्परेचर बढ़ रहा है, तो इस डायरेक्शन में इस डायरेक्शन में टेम्परेचर कम हो रहा होगा। तो जब हम थर्मोस्फेयर में यानी नीचे की लेयर में हाइट देखिए हाइट बढ़ रही है, तो जब हम हाइट के साथ ऊपर बढ़ते हैं थर्मोस्फेयर में तो हाइट के साथ बढ़ेंगे तो टेम्परेचर देखिए कम हो रहा है, टेम्परेचर कम हो रहा है। जैसे इस पॉइंट की बात करें तो हाइट यहाँ पर होगी, ठीक है, हाइट ज़्यादा है, और अगर इस पॉइंट की बात करें तो हाइट यहाँ पर है, तो इस पॉइंट की हाइट ज़्यादा है, इस पॉइंट की हाइट कम है। इस पॉइंट पर टेम्परेचर कहाँ है, यहाँ है, इस पॉइंट का टेम्परेचर यहाँ है, तो इसका टेम्परेचर जो है इस वाले से कम है। क्यों? टेम्परेचर इस डायरेक्शन में बढ़ रहा है। तो ये वाला टेम्परेचर जो छोटी हाइट पर है ये ज़्यादा है, तो ऊंची हाइट पर टेम्परेचर कम है। तो इसका मतलब तो ट्रोपोस्फेयर में हाइट के साथ टेम्परेचर डिक्रीज होता है। उसी तरह से थोड़े टाइम के लिए टेम्परेचर यहाँ पर कांस्टेंट हो जाता है। उसके बाद स्ट्रेटोस्फेयर में आप देखिए हाइट के साथ टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हीट एब्जॉर्ब करने वाली गैसेस। चलिए ठीक है, अब यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। फिर उसके बाद टेम्परेचर एक थोड़ा सा यहाँ पर कांस्टेंट होता है। उसके बाद फिर मीजोस्फेयर में फिर टेम्परेचर कम होने लग जाता है। फिर हमने जैसे पढ़ा थर्मोस्फेयर में टेम्परेचर राइज होता है बहुत ज़्यादा जल्दी। तो यहाँ पर देखिए थर्मोस्फेयर में टेम्परेचर हाइट के साथ इंक्रीज हो रहा है। ये देखिए इस डायरेक्शन में है, इस डायरेक्शन में जाएंगे, दो पॉइंट है, ये हाइट ज़्यादा वाला, इसका टेम्परेचर ये रहा, छोटी कम हाइट का टेम्परेचर ये रहा। तो देखिए ये टेम्परेचर टी वन, ये टी टू, तो टी वन जो है is greater than T two, यानी हाइट के साथ टेम्परेचर बढ़ रहा है। चलिए एक्सोस्फेयर में भी हाइट के साथ टेम्परेचर बढ़ता जाता है। चलिए अब यहाँ पर बात करते हैं वेदर एंड क्लाइमेट। अब मैं आपको फिर से कहूँगा कि आप हमारे सिक्स क्लास की NCERT ज़रूर पढ़िए, उसके अंदर हमने वेदर क्लाइमेट डिस्कस किया हुआ है, ठीक है। आप वेदर और क्लाइमेट को समझिए। वेदर का मतलब क्या होता है, हमारी वो एटमॉस्फेरिक कंडीशन, एटमॉस्फेयर की वो कंडीशन जो रोज़ डेली घंटों, हर एक घंटे चेंज होती है या कई कई दिन में दिन डे टू डे चेंज होती है। मान लीजिए आज टेम्परेचर 20 डिग्री था, कल टेम्परेचर हो गया चाल, 25 डिग्री, उसके अगले दिन टेम्परेचर फिर से हो गया 15 डिग्री। तो ये क्या है, टेम्परेचर और इसके ऊपर डिपेंड कर रही है, इसे बोलेंगे वेदर कंडीशन। वेदर वो होता है जो रोज़ घंटे जो घंटे, दिन के दिन चेंज होता है, आज कुछ है कल कुछ होगा। तो कभी आपको सुबह ठंड लग गई, शाम को गर्मी लग रही है, अगले दिन तो धूप ज़्यादा निकल गई तो गर्मी बहुत बढ़ गई, इसे कहते हैं वेदर। इसीलिए कहते हैं आज वेदर कभी अच्छा है, कभी कहते हैं आज मौसम अच्छा नहीं है, आज बहुत ही सुंदर मौसम है, क्योंकि वो चेंज होता है। क्लाइमेट जो होता है वो एक long time, long period of time का वेदर जो होता है उसको एवरेज कर दिया जाता है। जब बहुत समय तक आप किसी एक जगह का वेदर देखेंगे, बहुत सालों तक, तो फिर आप एक एवरेज वेदर निकाल लेंगे जिसको हम बोलेंगे क्लाइमेट। तो जो वेदर है वो शॉर्ट, शॉर्ट टाइम के लिए हम देखते हैं, इसीलिए डेली वेदर प्रेडिक्शन की जाती है, क्योंकि वेदर शॉर्ट टाइम के लिए यूज़ करते हैं शब्द को। क्लाइमेट जो है वो लॉन्ग टाइम वेदर है, वो लॉन्ग टाइम एवरेज वेदर है, इसलिए क्लाइमेट इस्तेमाल होता है जब भी कहीं का एक बताना होता है। जैसे दिल्ली का क्लाइमेट क्या है, तो दिल्ली का क्लाइमेट लगभग ऐसा है जहाँ पर ब-, बहुत ज़्यादा गर्मी होती है और बहुत ज़्यादा ठंड होती है। तो क्लाइमेट हम जब बात करते हैं तो वो एवरेज वेदर की हम बात करते हैं, ये हम पहले समझ चुके हैं, आप पिछले चैप्टर डिटेल में देख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो जो वेदर और क्लाइमेट जो है वो किन चीज़ों पर डिपेंड करता है हम यहाँ पर समझेंगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो कंपोनेंट है उसका ये है टेम्परेचर। अब टेम्परेचर क्या होता है? टेम्परेचर दरअसल जो हमारा, जब हम टेम्परेचर की बात करते हैं कितना आज कम है कितना ज़्यादा है, तो उसका मतलब है हमारे एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर। हमारा एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर मतलब डिग्री ऑफ हॉटनेस और कोल्डनेस, कितना एटमॉस्फेयर आज ठंडा है या कितना एटमॉस्फेयर आज गर्म है, ठीक है, उसका मतलब होता है टेम्परेचर किसका, एटमॉस्फेयर। चलिए अब इसके अंदर जो भी चेंजेस होते हैं ये कैसे होते हैं? टेम्परेचर के अंदर चेंजेस दिन के दिन ही, अ, हर दिन भी होते हैं, सुबह शाम के होते हैं, सीज़न टू सीज़न भी होते हैं, ठीक है। हम समझते हैं कभी दिन में गर्मी, अ, टेम्परेचर ज़्यादा होता है, रात को टेम्परेचर कम हो जाता है। और सीज़न टू सीज़न कैसे, गर्मियों में टेम्परेचर ज़्यादा होता है, सर्दियों में कम हो जाता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अब ये जो टेम्परेचर है ये डिपेंड करता है इंसोलेशन पर। इंसोलेशन पर जो टेम्परेचर डिपेंड करता है, ये टेम्परेचर डिस्ट्रीब्यूशन डिपेंड करता है इंसोलेशन पर। इंसोलेशन क्या होता है? इंसोलेशन का मतलब है अर्थ पर जो सन की रेडिएशन आ रही है उसका कितनी हीट एब्जॉर्ब हो रही है, जितनी हीट एब्जॉर्ब होगी उतना इंसोलेशन हाई होगा, ठीक है। हीट यानी एनर्जी, ठीक है। तो यहाँ पर अगर बात की जाए तो सबसे ज़्यादा हीट जो एनर्जी रिलीज होती है, एब्जॉर्ब होती है, वो कहाँ पर होती है? हमने पढ़ा था ये अर्थ है, ठीक है। मान लीजिए ये अर्थ है, ये अर्थ ऐसे झुकी हुई है, अर्थ है, तो अर्थ का जो ट्रॉपिक्स का रीजन है ये, यहाँ पर हीट सबसे ज़्यादा अर्थ रिसीव करती है। पोल्स पर अर्थ जो है सबसे कम हीट रिसीव करती है, क्योंकि यहाँ पर डायरेक्ट सनलाइट नहीं पड़ती है, वो थोड़ी बेंड होकर आती है सनलाइट। यहाँ पर डायरेक्ट सनलाइट पड़ती है तो हीट ज़्यादा है। अब यहाँ पर जब सनलाइट बेंड होती है तो सनलाइट उतनी ही आती है, लेकिन उसका एरिया बढ़ जाता है तो फैल जाती है। तो फैली हुई सनलाइट की जो हीट है वो ज़्यादा एरिया में डिस्ट्रीब्यूट होती है, तो ज़्यादा हीट जो है वो डिस्ट्रीब्यूट हो गई है, तो इसलिए कम जो टेम्परेचर है वो महसूस होगा, कम टेम्परेचर वहाँ पर रहेगा क्योंकि हीट फैल गई है। तो इसीलिए यहाँ पर तो गर्मी होगी और पोल्स पर हमेशा बर्फ़ इसीलिए जमी रहती है। आप पिछले चैप्टर क्लास सिक्स NCERT के समझ सकते हैं कैसे अर्थ का टेम्परेचर डिसाइड होता है, कैसे सनरेज अर्थ तक आती हैं, क्यों पोल्स पर बर्फ़ होती है और इक्वेटर पर गर्मी होती है। आप इसको बिल्कुल समझ सकते हैं। इंसोलेशन हमने समझा क्या होता है, इससे टेम्परेचर जो है वो डिसाइड होता है। अब उसके बाद टेम्परेचर डिसाइड करने के और भी फैक्टर्स हैं, जैसे टेम्परेचर में जैसे सिटीज़ की अगर बात करें तो वहाँ पर क्या होता है, सॉलिड कंक्रीट जो होता है उसकी सड़कें होती हैं, ज़मीन होती है और रोड्स होते हैं एसफॉल्ट के, यानी कि तारकोल वगैरह के, इन सब के। ये क्या करते हैं, ये बहुत जल्दी गर्म होते हैं और हीट को जो है ट्रैप कर लेते हैं, हीट को अपने अंदर रोक लेते हैं। इस वजह से सिटीज़ का जो टेम्परेचर है वो ज़्यादा होता है गाँव के मुकाबले। दूसरा, सिटीज़ के अंदर ऊंची ऊंची बिल्डिंगें होती हैं जो हीट को ट्रैप कर लेती हैं अपने अंदर, चलिए गर्म हवा को ट्रैप कर लेती हैं। तो जो दूसरा इंसोलेशन के अलावा जो टेम्परेचर जो डिसाइडिंग फैक्टर है, इंसोलेशन तो एक नेचुरल आप कह सकते हैं इक्वेटर पोल्स का एग्जांपल ये वो एक नेचुरल फैक्टर था। यहाँ पर ये आर्टिफिशियल फैक्टर की तरह काम करते हैं टेम्परेचर इंक्रीज करने में। इसीलिए आप मुझे बताइए वो कौन सी एक टर्म है, ठीक है, जो सिटीज़ के लिए यूज़ की जाती है जिनकी वजह से टेम्परेचर बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो रहा है। वो कौन से आइलैंड कहा जाता है, सिटी को कौन सा आइलैंड कहा जाता है, मैंने हिंट भी दे दिया आपको। सिटी को, सिटीज़ को क्या कहा जाता है जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है। चलिए अब आगे चलते हैं, अब आगे चलते हैं हम और देखेंगे कि किस तरह से एयर प्रेशर जो है वो डिसाइड होता है और एयर प्रेशर से कैसे हवाएं चलती है। तो एयर प्रेशर जो है, एयर प्रेशर क्या होता है, दरअसल अर्थ के चारों तरफ जो ब्लैंकेट है एयर की, जो वातावरण है गैसेस का, ये दरअसल हमारे ऊपर लगातार दबाव बनाता रहता है। क्यों? क्योंकि अर्थ के पास ग्रेविटी है, ग्रेविटी नीचे खींचेगी इन सब चीज़ों को। अब ये गैसेस लगातार नीचे की तरफ खींचती है और इंसानों के ऊपर दबाव बनाती है। लेकिन इंसान के ऊपर इतना दबाव होने के बाद भी हमें वो फील नहीं होता, क्योंकि क्योंकि हमारे अंदर, हमारी बॉडी के अंदर भी खुद का एक एक प्रेशर जो उल्टी दिशा में लग रहा होता है बाहर की तरफ, वो जैसे आ, ये इंसान है तो इंसान के अंदर एक प्रेशर ऐसे लग रहा होगा बाहर की तरफ। हमारे अंदर क्या है, हमारे अंदर भी वाटर है, ब्लड है, जो लिक्विड्स हैं और गैसेस हैं, वो बाहर की तरफ प्रेशर ऐसे लगाती हैं।
शरीर के अंदर की गैसेस बाहर की तरफ प्रेशर लगाती है, एटमॉस्फेयर की गैसेस हमारे ऊपर चारों तरफ से बराबर प्रेशर लगाती हैं। तो ये बैलेंस जो है फोर्सेस का अंदर और बाहर का हो जाता है, इसलिए हमें ये प्रेशर फील नहीं होता। तो ये जो Air का प्रेशर है, एटमॉस्फेयर इसी प्रेशर लगा, हमारे ऊपर लगाता है, इस प्रेशर को हम बोलते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ठीक है। अब हम ये देखते हैं जो ये प्रेशर है ये कैसे चेंज, चेंज होता है, ठीक है। अब हम देखते हैं जैसे जैसे हम अर्थ की हाइट से, अब जैसे हम ऊपर जाएंगे, हम यहाँ पे वर्टिकली ट्रैवल कर रहे थे, सरफेस से ऊपर की तरफ जा रहे थे, तो हम देखते हैं कि सबसे ज़्यादा प्रेशर हमें, देखिए अर्थ यहाँ पर है, अर्थ सरफेस पर सबसे ज़्यादा ग्रेविटी फील होगी, सबसे कम ग्रेविटी यहाँ फील होगी, तो सबसे ज़्यादा जो प्रेशर होगा एटमॉस्फेयर प्रेशर यहाँ लगेगा, सबसे कम यहाँ लगेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर बहुत कम ही गैस होगी जो एटमॉस्फेयर यहाँ पर प्रेशर लगाएगी। चलिए, तो जैसे हाइट में अर्थ सर-, सरफेस से ऊपर जाएंगे, हाइट के साथ वर्टिकली जो है प्रेशर वो है डिक्रीज होता जाता है। अब बात करते हैं अर्थ के सरफेस पे अगर हम चलें, मतलब हम पॉइंट ए से पॉइंट बी तक जाएं तो अर्थ के प्रेशर में क्या डिफरेंस आएगा। ये डिपेंड करता है जो हमारा हीट डिस्ट्रीब्यूशन है, यानी कि कहाँ पर टेम्परेचर कितना है उस पर ये Air प्रेशर डिपेंड करेगा। जैसे आप कहें कि अगर पॉइंट ए पर टेम्परेचर ज़्यादा है, अगर यहाँ टेम्परेचर ज़्यादा है तो क्या होगा, यहाँ पर यहाँ का एटमॉस्फेयर, जहाँ का यहाँ के आसपास का एरिया गर्म हो जाएगा। अब गर्म होने की वजह से गर्म हवा हमेशा ऊपर की ओर उठती है, गर्म हवा ऊपर की ओर ट्रैवल करेगी। गर्म हवा जब ऊपर की ओर उठेगी तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ से हवा उठी, ठीक है, यहाँ से हवा उठी तो जैसे ही हवा यहाँ की उठेगी, ये वाली हवा यहाँ आएगी इसकी जगह घेरने के लिए, ये, और यहाँ पर बन गया लो प्रेशर, हवा उठ गई, यहाँ से चली गई हवा, तो यहाँ बन जाएगा लो प्रेशर, क्योंकि हवा कम हो गई है। तो अब प्रेशर लगाने के लिए वहाँ पे कम हवा है, क्योंकि हवा ही प्रेशर लगाती है। तो अब जब हवा ही नहीं तो प्रेशर कौन लगाएगा, तो हवा ऊपर उठेगी तो लो प्रेशर बनेगा। अब यहाँ पर तो टेम्परेचर हाई था, यहाँ पर सॉरी हाई टेम्परेचर था, यहाँ पर कम टेम्परेचर, यहाँ की हवा ऊपर उठी, जैसे ही यहाँ की हवा ऊपर उठेगी यहाँ की हवा आएगी और इसको घेरेगी लो प्रेशर एरिया को, यहाँ पे बनेगा हाई प्रेशर, ठीक है। टेम्परेचर यहाँ कम है, यहाँ टेम्परेचर ज़्यादा है। चलिए, तो अब क्या होगा, ये लो प्रेशर एरिया बन गया, यहाँ से हाई प्रेशर से हवा इधर आ रही है लो प्रेशर की तरफ। तो आप देखिए हवा कैसे ट्रेवल कर रही है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ, कहाँ पर, अर्थ के सरफेस पर। तो जब हवा high pressure to low pressure जाती है तो ये इसकी मूवमेंट की वजह से हमें कुछ फील होता है जिसको हम कहते हैं विंड। क्या बोलते हैं, हम कहते हैं विंड, ठीक है। तो कैसे चलेगी हमें पता चल गया, high pressure to low pressure चलेगी, ठीक है। और होता क्या है, अब आप ये देखिए, जहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा है सरफेस पर, यहाँ से हवा ऊपर उठेगी, हवा ऊपर उठेगी और अगर मान लीजिए यहाँ पर पानी भी था तो पानी, हवा जब ऊपर उठेगी तो अपने साथ पानी को भी लेके जाएगी और जब हवा अपने साथ पानी को यहाँ पर लेके जाएगी तो यहाँ पे बादल बना देगी, ठंडी होने के बाद हवा यहाँ बादल बना देगी और जब हवा यहाँ बादल बना देगी तो यहाँ पे क्लाउड्स बन जाएंगे। तो जहाँ लो प्रेशर एरिया होता है वहाँ क्या होता है, क्लाउडी स्काई होता है, वहाँ पे क्या मिलेंगे, आसमान में बादल। और यहाँ पर हाई प्रेशर है तो यहाँ पर तो हवा ऊपर उठ ही नहीं रही, नहीं रही, यहाँ पे हवा ऊपर जा रही है, यहाँ पे हवा आएगी नीचे, क्योंकि अगर यहाँ से हवा मूव करेगी हाई प्रेशर में, देखिए यहाँ से हवा मूव करेगी तो ऊपर से हवा इसकी जगह घेरने आएगी, इसकी जगह लेने हवा आएगी, तो यहाँ पर तो हवा नीचे उतर रही है, ऊपर नहीं जा रही, तो यहाँ पे बादल, यहाँ पे बादल नहीं बनेंगे। तो हाई प्रेशर में बादल नहीं बनते, लो प्रेशर एरिया में बादल बनते हैं। हाई प्रेशर जो एरिया है वहाँ पर क्या होता है, क्लियर एंड सनी स्काई होता है, बादल नहीं होते इसलिए सनी और क्लियर स्काई होता है। तो ये हॉरिजॉन्टल हमने समझा प्रेशर का चेंजेस से कैसे चेंज होता है प्रेशर। चलिए विंड हमने समझा। अब उसके बाद हम समझते हैं कि जो विंड है उसकी वो कितने टाइप की होती हैं। दरअसल विंड तीन टाइप की होती हैं। सबसे जो पहले पढ़ते हैं वो पढ़ते हैं परमानेंट विंड्स। आप ये अर्थ को देख सकते हैं, अर्थ का एक स्ट्रक्चर है, अर्थ को यहाँ पर बनाया गया है। अब और यहाँ पर इक्वेटर जीरो डिग्री लैटिट्यूड हमने पढ़ा था, आप सिक्स क्लास NCERT का जो चैप्टर नंबर टू है लैटिट्यूड्स एंड लॉन्गिट्यूड्स उसमें समझ सकते हैं ये क्या होता है। यहाँ पर क्या होता है, अर्थ पर ये हवाएं कुछ इस डायरेक्शन में चलती है, कुछ हवाएं इस डायरेक्शन में ऐसे चल रही होती हैं, कुछ इस डायरेक्शन में ऐसे चल रही होती हैं। इन हवाओं को हम कहते हैं, इन वाली हवाओं को हम कहते हैं, इनको हम कहते हैं ट्रेड विंड्स। क्या बोलते हैं इनको? Trade winds. चलिए अब इसके ऊपर जो हवाएं हैं तो यहाँ से हवा चलती है इस तरफ, यहाँ की हवाएं चलती है इस तरफ। अब हवा की डायरेक्शन निकालने का तरीका भी मैं पहले क्लासेस में, पहले पिछली क्लासेस में बता चुका हूँ। जैसे मान लीजिए अगर ये एरो है हवा की डायरेक्शन का, आप यहाँ पर ऐसे एक क्रॉस बना दीजिए जैसे ग्राफ का बनाते हैं। तो अब आप देखिए इसका जो पॉइंट है, ये वाला पॉइंट, ये ओरिजिनेट हो रहा है यहाँ से, जा रही है यहाँ, तो ये क्या डायरेक्शन है, जहाँ से हवा ओरिजिनेट होके जहाँ चलती है, ओरिजिनेट हो रही है, तो इसको बोलेंगे ये कौन सी डायरेक्शन है, ये है साउथ और ये है वेस्ट, तो ये कौन सी है, साउथ वेस्ट डायरेक्शन। तो ये हवा वेस्ट की तरफ जा रही है, ये कहाँ से ओरिजिनेट हो रही है, जा तो ये देखिए अगर आप ऐसे कंफ्यूज हो जाएंगे, अगर आप इस एरो को देख के निकालेंगे तो आप तो इसको कह देंगे नॉर्थ ईस्ट विंड, नहीं ये नॉर्थ ईस्ट विंड नहीं है, ये कौन सी विंड है, ये है वेस्ट, साउथ वेस्ट विंड है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हमने ग्राफ का एक क्रॉस बनाया और वो पॉइंट देखा जहाँ से हवा ओरिजिनेट हो रही है, जहाँ से हवा पैदा हो रही है, इसको हम वहाँ से मानेंगे कौन सी डायरेक्शन, साउथ वेस्ट। तो ये जो डायरेक्शन है ये कौन सी हवाएं हैं, इनको हम कहते हैं वेस्टर्लीज। इन हवाओं को हम क्या कहते हैं, डायरेक्शन देखिए यहाँ से ओरिजिनेट हो रही है तो इसको बोलेंगे वेस्टर्लीज। अब इनके ऊपर देखिए हवाएं, ये हवा कैसे है, ऐसे, तो यहाँ पर क्रॉस बनाएंगे, ओरिजिनेट कहाँ से हो रही है, यहाँ से, ये कौन सी है ईस्ट, ये कौन सी है नॉर्थ, तो ये ईस्ट ईस्ट की तरफ है, नॉर्थ ईस्ट वाली हवाएं हैं, तो इनको कहते हैं हम ईस्टर्लीज, पोलर ईस्ट।
तो ये जो वेस्टर्लीज होती हैं ये यहाँ बहती हैं, ये हम आगे की क्लासेस में समझेंगे। आप बस समझ लीजिए अर्थ पर ये यहाँ बहती हैं और ये वाली ट्रेड विंड्स इक्वेटर के पास बहती हैं, बहती हैं। टेम्परेट एरिया में बह, जो है बहती हैं कौन सी, हमारी वेस्टर्लीज। पोलर रीजन के पास जाएंगे तो आपको ईस्टर्लीज मिलने लग जाएंगी। ये जो हवाएं होती हैं ये दरअसल पूरे साल इसी डायरेक्शन में इसी तरह बहती हैं, इसलिए इनको कहते हैं परमानेंट विंड्स। ठीक है, चलिए दूसरी जो विंड्स होती हैं वो होती हैं सीजनल विंड्स। सीजनल विंड्स वो होती हैं जो अपनी डायरेक्शन चेंज कर लेती हैं सीजन चेंज होने के साथ, और उसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है इंडियन मानसून। देखिए इंडियन मानसून क्या होता है, इंडियन मानसून में ये इंडिया है, मान लीजिए ये इंडिया है, यहाँ पर हवा आती है इस डायरेक्शन से, ठीक है, जून में हवा चलती है इस डायरेक्शन में, अक्टूबर में यही हवा ऐसे बह रही होती है, सॉरी जून में ये हवा ऐसे बह रही होती है, अक्टूबर में ये हवा ऐसे डायरेक्शन कर लेती है। अब यहाँ डायरेक्शन निकालेंगे अगर, तो ये देखिए कहाँ से हो रहा है, साउथ वेस्ट, तो ये कौन सी है, साउथ वेस्ट डायरेक्शन। यहाँ से डायरेक्शन निकालेंगे तो कौन सी डायरेक्शन है, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन। तो यहाँ से हवा देखिए चल रही थी साउथ ईस्ट, बिल्कुल चेंज हो गया, यानी रिवर्सल ऑफ विंड्स। मानसून को कहते हैं रिवर्सल ऑफ विंड्स। तो जहाँ पर भी हवा चेंज हो जाए उसको बोलेंगे, क्या बोलेंगे, चेंज इन डायरेक्शन को बोलेंगे सीजनल विंड्स, और उसका एग्जाम्पल है, ठीक है, मैंने एग्जाम्पल दे दिया आपको। अब तीसरा जो टाइप है वो है लोकल विंड्स। लोकल विंड्स या तो पूरे साल के किसी एक खास समय पर चलती हैं या फिर किसी दिन के एक खास समय पर चलती हैं। दिन के खास समय पर चलने वाली जो लोकल विंड है उसको हम जानते हैं लैंड ब्रीज और सी ब्रीज। ठीक है, अब लैंड ब्रीज और सी ब्रीज कैसे चलती हैं, देखिए दिन के समय क्या होता है, ज़मीन जो है बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती है, पानी उतनी ज़्यादा गर्म नहीं होता, पानी के मुकाबले ज़मीन जल्दी गर्म होती है। तो ज़मीन जब ज़्यादा गर्म हो जाएगी तो ज़मीन, मान लीजिए ये है लैंड, ये है सी, यहाँ पर ज़मीन गर्म हो गई तो हवा ऊपर उठेगी, लो प्रेशर एरिया बनेगा। लो प्रेशर एरिया बनने की वजह से सी की तरफ से हवाएं यहाँ पर चलेंगी लैंड की तरफ, और ये कैसी होंगी, इसको कहेंगे सी ब्रीज। और ये कैसी होंगी, सी से चल रही हैं, और सी का जो टेम्परेचर है लैंड से थोड़ा कम है तो ये कोल्ड होंगी। तो गर्मियों में जब लैंड, जब टेम्परेचर ज़्यादा बढ़ता है तो लैंड का टेम्परेचर बढ़ता है तो कोस्टल जो हवाएं हैं वो यहाँ के टेम्परेचर को मॉडरेट कर देती हैं। तो कोस्टल एरिया की हवाएं जो होती है टेम्परेचर को बहुत ज़्यादा बढ़ने नहीं देती हैं, क्योंकि ठंडी हवाएं समुद्र से ज़मीन की तरफ चल जाती हैं। अब वहीं रात को क्या होता है, ये कोस्टल एरिया है, यहाँ पर लैंड है, यहाँ पे सी है। रात को क्या होता है, ज़मीन जो है समुद्र के मुकाबले गर्म भी जल्दी होती है, ठंडी भी जल्दी होती है। तो अब लैंड जो है जल्दी ठंडी हो जाएगी, तो यहाँ का जो टेम्परेचर है कम होगा, यहाँ का टेम्परेचर जो है ज़्यादा होगा। तो अब यहाँ का टेम्परेचर कम है, यहाँ का टेम्परेचर ज़्यादा है, तो लो प्रेशर जो है यहाँ होगा सी की तरफ, क्योंकि जो समुद्र है वो ज़मीन के मुकाबले उतनी जल्दी ठंडा नहीं होता है, तो इसीलिए समुद्र जो है थोड़ा गर्म रहेगा लैंड के मुकाबले। तो जहाँ गर्मी होगी थोड़ी वहाँ हवा ऊपर उठेगी, तो यहाँ से हवा ऊपर उठेगी तो लो प्रेशर बन जाएगा। अब यहाँ की हवा जाएगी इस लो प्रेशर को फिल करने, तो इस लो प्रेशर को भरने यहाँ की हवा भागेगी, तो ये चलेगी हवा कहाँ चलेगी रात को, लैंड से सी की तरफ, रात को, नाइट को। तो अब लैंड से सी की तरफ जब रात को हवा जाएगी तो इसको कहते हैं हम, क्या बोलेंगे हम, सी ब्रीज। इसको क्या बोलेंगे हम, बोलेंगे लैंड ब्रीज, ठीक है। अब लैंड ब्रीज कैसी होगी, ठीक है, ये, आ, ये यहाँ से कैसी होगी, ये ठंडी होगी। चलिए तो अब हम चलते हैं आगे, ये हमने पढ़ लिया। अब आगे चलते हैं, ये हमने लैंड के, ये हमने लैंड ब्रीज और सी ब्रीज पढ़ा। उसके अलावा जो सीज़न के हिसाब से जो लोकल विंड चलती है, हम जानते हैं कि लोकल विंड जो नॉर्थ इंडिया में चलती है, नॉर्थ इंडिया में एक लोकल विंड चलती है गर्मियों में बहुत ज़्यादा, जो गर्मी जब पड़ती है तो यहाँ पे नॉर्थ इंडिया में जो चलती है उसको हम कहते हैं लू। ये बहुत ही गर्म और शुष्क यानी ड्राई विंड्स होती हैं और ये बहुत ही हेल्थ के लिए ख़तरनाक भी होती हैं, तो इनको कहते हैं लू। चलिए तो अब यहाँ पर हम अगर बात करें रेनफॉल की, अब यहाँ पर बात करते हैं रेनफॉल और प्रेसिपिटेशन की, हम यहाँ समझेंगे वो कैसे होता है। दरअसल जो जब गर्म, जब कहीं, जब वाटर बॉडी, जब कहीं पे पानी होता है और वो गर्म होता है तो वो ऊपर उठता है यानी इवेपोरेट होता है पानी और वाटर के वेपर्स बन जाते हैं। वो वेपर्स बनने के बाद ये पानी कहाँ पर अब चला गया, ये पानी चला गया अब एटमॉस्फेयर में। पहले ये पानी नदी में था, अब ये चला गया एटमॉस्फेयर में, तालाब से एटमॉस्फेयर में चला गया। तो अब एटमॉस्फेयर में ये पानी जो है कैसे रहेगा, वेपर्स की फॉर्म में रहेगा। तो वो जो पानी जो एटमॉस्फेयर में रहेगा, जो एटमॉस्फेयर में पानी होता है, एयर में पानी जो होता है, उसको बोलते हैं हम मॉइस्चर। अब ये जो मॉइस्चर है हर वक्त जब एयर में रहेगा, ठीक है, जो मॉइस्चर एयर में रहता है उसको हम कहते हैं ह्यूमिडिटी, ठीक है। तो पानी इवेपोरेट हुआ, ठीक है, यानी मॉइस्चर, मॉइस्चर जो है, यानी मॉइस्चर यानी जो गीलापन है वो अब कहाँ मिलेगा हमें, एयर में। तो वो जो मॉइस्चर हवा में हर वक्त है उसको हम कहते हैं ह्यूमिडिटी। तो ह्यूमिडिटी क्या होती है ये आप समझ गए, ठीक है। अब क्या होता है, जो गर्म हवा होती है उसके अंदर जो पानी को अपने अंदर रखने की जो कैपेसिटी होती है वो ज़्यादा होती है, यानी जो गर्म हवा होती है वो ज़्यादा मॉइस्चर कैरी करती है। तो इसीलिए देखा ये जाता है कि जो गर्म हवा होती है वो अपने साथ पानी को लेकर ऊपर उड़ती है। गर्म हवा ही अपने साथ पानी को लेकर ऊपर उड़ेगी और उसके अंदर मॉइस्चर को कैरी करने की जो कैपेसिटी है ज़्यादा होती है। जब ये हवा ऊपर जाती है तो ठंडी होती है, ठंडी होकर ये बादल बना देती है।
ठीक है, ठंडी होती है, कंडेंस होती है, कंडेंस होती है, ठंडा होना यहाँ पर कंडेंस होती है। कंडेंस का मतलब गैस फॉर्म से, गैस फॉर्म या फिर आप बोल लें वेपर फॉर्म से, वेपर फॉर्म से किसमें चली जाती है, लिक्विड फॉर्म में। तो कंडेंस होने का जो मतलब होता है वो होता है गैस से लिक्विड फॉर्म में जाना। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, लिक्विड फॉर्म से, लिक्विड फॉर्म से सॉलिड फॉर्म में अगर कोई चीज़ जा-, जाती है, लिक्विड फॉर्म से सॉलिड फॉर्म में अगर कोई चीज़ जाती है या फिर सॉलिड फॉर्म से लिक्विड फॉर्म में जाती है, तो ये लिक्विड से सॉलिड में जा रही है ए और सॉलिड से लिक्विड में जा रही है बी। तो इसको प्रोसेस को क्या बोलते हैं? इस प्रोसेस को हम कहते हैं वेपर से लिक्विड, गैस से लिक्विड में जाने को हम बोल रहे हैं यहाँ पर, वेपर से लिक्विड से जाने को बोल रहे हैं कंडेंसेशन। इन दो प्रोसेस के नाम आप कमेंट बॉक्स में ए और बी के मुझे बताइए। आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर देखा कि क्लाउड बन गए। अब ये जो क्लाउड है ये क्या करते हैं, इनके अंदर यानी क्लाउड जो है वो मॉइस्चर होता है, एक तरह से मॉइस्चर होता है, यानी वाट-, वाटर वेपर जो है कंडेंस हो गए, इकट्ठे हो गए और वापस लिक्विड बन गया। जो यानी बादल हैं वो क्या होते हैं, एक तरह से लिक्विड ही होता है। मो-, जो वाटर जो होते हैं वो एक तरह से फ्लोटिंग हैवी टू हैवी, ये क्या होता है, कंडेंस और फॉर्म ड्रॉपलेट्स। तो वाटर जो है लिक्विड फॉर्म होती है, या लिक्विड फॉर्म से मतलब है ड्रॉपलेट्स, ठीक है। तो यहाँ पर वाटर जो है ड्रॉपलेट्स की फॉर्म में होता है, ठीक है, यानी ये लिक्विड कैरी कर रहा है अपने अंदर। अब जब ये जो, अ, जो what, a, droplets हैं ये बहुत ज़्यादा हो जाती हैं और इतनी ज़्यादा हो जाती हैं कि अब ये क्लाउड जो है कैरी नहीं कर सकता इन ड्रॉपलेट्स को, तो यहाँ पर क्या होता है, ये वापस गिरने लग जाती हैं और इसे प्रोसेस को बोलते हैं ये वाटर वेपर्स। आप इसको लिक्विड मत समझिए, वो श-, गलत शब्द मैंने इस्तेमाल कर दिया। यहाँ पर ये जो वाटर वेपर्स हैं कंडेंस होके क्लाउड बना देती हैं और ये क्लाउड जब वापस लिक्विड बनकर नीचे गिरता है या फिर स्नो बनकर नीचे गिरता है उसको बोलते हैं हम प्रेसिपिटेशन, ठीक है। तो ये जो गैस है, गैस की फॉर्म में वेपर्स हैं, ये कंडेंस हो गई और यहाँ पर वाटर ड्रॉपलेट्स ड्रॉपलेट्स बन गई कंडेंस होकर। अब ये जो ड्रॉपलेट्स जब यहाँ पर लिक्विड बन के नीचे गिरती हैं तो इसको बोलते हैं प्रेसिपिटेशन। तो बारिश जो है, कभी आप देखें तो बारिश जो होती है, रेनफॉल जो है होती है, उसके लिए प्रेसिपिटेशन शब्द का भी इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, प्रेसिपिटेशन। अब जो प्रेसिपिटेशन है, जो यहाँ पर कंडेंस होने के बाद प्रेसिपिटेशन रेनफॉल के लिए भी इस्तेमाल होता है और स्नोफॉल के लिए भी इस्तेमाल होता है। तो जब भी वो लिक्विड वापस गिरे, कंडेंस्ड लिक्विड वापस ज़मीन पर गिरे, तो बारिश की फॉर्म में गिर सकता है और स्नोफॉल की फॉर्म में भी गिर सकता है। और इसके अलावा जो इसके अलावा जो प्रेसिपिटेशन है उसकी और भी फॉर्म होती है, स्नो, स्लीट और हेल। स्नो मैंने बता दिया, स्नो का एग्जाम्पल ये रहा, ये देखिए स्नोफॉल ऐसा होता है। वही मॉइस्चर वापस कंडेंस होकर स्लीट की फॉर्म में भी गिर सकता है। स्लीट का एग्जाम्पल ये रहा, स्लीट होती है रेन प्लस स्नो, तो स्नो प्लस रेन को बोलते हैं हम स्लीट। दूसरी तरफ हेल यानी ओलावृष्टि, ओले गिरना, ओले पड़ने को हम क्या बोलते हैं, हेल, हेल स्टॉर्म आता है। चलिए, फसलों को बहुत नुकसान होता है इससे। तो प्रेसिपिटेशन के तीन टाइप हमने पढ़ लिए हैं। अब हम पढ़ते हैं रेनफॉल जो है वो भी तीन टाइप की होती हैं। वो कैसे, देखिए, अगर रेनफॉल साइक्लोन के साथ अगर आए, साइक्लोन समुद्र में बनता है, ठीक है, यहाँ से साइक्लोन बन रहा है, चक्रवात बन रहा है, इसकी वजह से अगर कोस्ट का एरिया, ये इंडिया का कोस्ट है, ये साइक्लोन बन रहा है बे ऑफ बंगाल में, ठीक है, यहाँ से ये क्या है, साइक्लोन के अंदर भी बहुत सारा मॉइस्चर होता है, साइक्लोन के अंदर बहुत सारा क्या होता है, मॉइस्चर होता है। तो इस साइक्लोन की वजह से अगर कोस्टल एरिया में कहीं पे बारिश होती है तो इसको कहते हैं साइक्लोनिक रेनफॉल। चलिए, दूसरा रेनफॉल होता है ओरोग्राफिक या फिर रिलीफ की वजह से। रिलीफ यानी लैंडफॉर्म की जो अर्थ के सरफेस पे जो आकृतियां हैं, लैंडफॉर्म है, उसकी वजह से होने वाले रेनफॉल को कहते हैं ओरोग्राफिक रेनफॉल। अब इसका एग्जाम्पल मैं आपको बता दूं, ये हम पहले पढ़ चुके हैं, ये है वेस्टर्न घाट्स। वेस्टर्न घाट्स क्या है, एक माउंटेन रेंज है इंडिया के वेस्ट कोस्ट से पैरेलल चलती हुई। तो यहाँ से जब मानसून आता है, ये हवाएं इस डायरेक्शन में चल रही हैं, तो ये वेस्टर्न घाट की पहाड़ी है मान लीजिए, हवा ऐसे आती है, गर्म हवा मॉइस्चर लेके आती है और वो धीरे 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 ऊपर उठती है। यहाँ पर ऊपर उठने के बाद ठंडी होती हैं और वो बादल बना लेती हैं। बादल बनाने के बाद, ठंडी होने के बाद बादल बन जाता है, तो उसकी वजह से रेनफॉल हो जाता है, प्रेसिपिटेशन हो जाता है, ठीक है। तो ये मॉइस्ट एयर ओरोग्राफिक रेनफॉल ये होता है। उसके अलावा फिर कन्वेक्शनल रेनफॉल एक तीसरा टाइप है। वो क्या होता है, जब कहीं पे पानी जो है गर्म हो, ऊपर उठे और वो ठंडा होके वापस गिरे, तो उसकी वजह से क्या होता है, कन्वेक्शनल रेनफॉल। तो साइक्लोन की वजह से होने वाले रेनफॉल को कहते हैं साइक्लोनिक रेनफॉल। माउंटेन से टकराकर, चट्टान पहाड़ियों से टकराकर जब हवा ऊपर उठती है रिलीफ की वजह से, उनको कहते हैं हम ओरोग्राफिक रेनफॉल। उसी तरह अब यहाँ पर जो तीसरा टाइप है वो है कन्वेक्शनल रेनफॉल, यानी कि जब पानी ज़मीन पर से गर्म होकर किसी एक एरिया में ऊपर उठे और फिर उसके बाद वो बरस जाए, तो उसको कहते हैं हम कन्वेक्शनल रेनफॉल। अब रेनफॉल जो है बहुत इंपॉर्टेंट होता है अर्थ के लिए, क्योंकि ग्राउंड वाटर जो है रेनफॉल से मेंटेन होता है। पीने के लिए हमें जो है फ्रेश वाटर मिलता है, और दूसरा पानी की कमी बड़ी ही हो जाती है अगर कहीं पे बारिश ना हो। इंडिया एक एग्रीकल्चरल जो कंट्री है, मानसून पर बहुत ज़्यादा डिपेंड करती है, तो आप समझ सकते हैं रेनफॉल पूरी इंडिया की इकोनॉमी के लिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो रेनफॉल बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है इकोनॉमी के लिए और लोगों के लिए।
और अगर रेनफॉल कम हो जाए तो ड्रॉट पड़ जाता है, सूखे की जैसी कंडीशन हो जाती है। और रेनफॉल बहुत ज़्यादा हो जाए, जैसा कि हम देखते हैं मुंबई में, केरला में, तो बारिश की में बाढ़ भी आ सकती है। तो ये था आज का चैप्टर और I hope आपको ये चैप्टर बिल्कुल पूरी तरह से समझ आया होगा। ये थोड़ा लंबा चैप्टर था और आपने इसको एंजॉय किया होगा। आने वाले चैप्टर्स भी हम इसी तरह से समझेंगे। आप पूरी क्लास NCERT की सेवन्थ क्लास की NCERT कंप्लीट करेंगे ट्वेल्थ तक। आपके कमेंट्स हम पढ़ते हैं, बिल्कुल हम उस हम पूरी सीरीज़ जो है NCERT की कंप्लीट करेंगे और आपको किसी भी तरह की चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आप बस हमारे साथ बने रहिए, एक एक चैप्टर को इस यूट्यूब चैनल पर पढ़ते रहिए। चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिए और अपना ख्याल रखिए दोस्तों। धन्यवाद।